इस video में मैं आपको बताऊंगा सैमसंग के डिवाइस में आप तीन अमेजिंग तरीके से कैसे आप screenshot ले सकते हो सैमसंग के किसी भी डिवाइसेस में। आप में से शायद ही किसी को मालूम होगा सैमसंग के डिवाइसेस में इन तरीकों से भी screenshot लिया जाता है, जो कि काफ़ी अमेजिंग है। तो वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। वीडियो में जो भी स्टेप्स मैं आपको बताऊंगा वो सारे स्टेप्स आपको ध्यान से अच्छे से फॉलो करना है, बिना किसी पार्ट को स्किप किए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे जो पहला तरीका है वो काफ़ी कॉमन है, लगभग सभी को ये तरीका मालूम होता है। आप screenshot लेने के लिए अपने फ़ोन के volume down plus power button को आप सेम टाइम में ही प्रेस करते हो तो आपका screenshot जो है वो कैप्चर हो जाता है। आप जैसे अपने फ़ोन में कहीं भी screenshot लेना चाहते हो तो आप volume down plus power button को सेम टाइम में आप प्रेस करते हो तो आपका जो screenshot होता है वो कैप्चर हो जाता है। तो ये मेथड तो कॉमन है, लगभग सभी को ये मेथड मालूम होता है एंड्रॉयड फ़ोन में। अब मैं आपको दूसरा मेथड बता देता हूँ सैमसंग के डिवाइसेस में screenshot लेने का। सिंपली अपने फ़ोन के एजेस पे अपने पाम को रख के लेफ्ट की तरफ आपको स्वाइप करना है तो आपका जो screenshot होगा वो कैप्चर हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। या फिर आप लेफ्ट टू राइट भी स्वाइप कर सकते हो तो आपका जो screenshot होगा वो कैप्चर हो जाएगा। तो सिंपली अगर आपको इन तरीके से screenshots लेना है तो आपको अपने फ़ोन के एक सेटिंग्स को ऑन करने हैं, आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स को ओपन करने हैं। उसके बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ आपको एडवांस्ड फीचर वाले ऑप्शन पर टैप करना है और यहाँ आपको मोशंस एंड गेस्चर वाले ऑप्शन पर टैप करना है। फिर यहाँ आपको सबसे नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको पाम स्वाइप टू कैप्चर वाला ऑप्शन दिख जाएगा। सिंपली आपको इसे इनेबल कर देना है। अब आप जब भी screenshot लोगे तो सिंपली अपने फ़ोन के एजेस पे अपने पाम को रखना है और लेफ्ट के साइड आपको स्वाइप करना है तो आपका जो screenshot होगा वो कैप्चर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप गेस्चर को ऑन करके अपने फ़ोन में screenshot ले सकते हो। अब मैं आपको तीसरा मेथड बता देता हूँ screenshot लेने का। जैसे कि यहाँ पर अगर आप अपने फ़ोन में असिस्टेंट टूल को ओपन करोगे और यहाँ आप screenshot वाले ऑप्शन पर टैप करके आप screenshot ले सकते हो अपने फ़ोन में कहीं भी। तो सिंपली आपको इन तरीके से screenshot लेने के लिए अपने फ़ोन में असिस्टेंट टूल को इनेबल करना होगा। असिस्टेंट टूल को इनेबल करने के लिए आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स को ओपन करना है। फिर उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ आपको एक्सेसिबिलिटी वाले ऑप्शन पे टैप करना है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको इंटरेक्शन एंड डेक्सटेरिटी वाले ऑप्शन पे टैप करना है। उसके बाद आपको असिस्टेंट मेन्यू वाले ऑप्शन पे टैप करना है और यहाँ आपको असिस्टेंट मेन्यू को इनेबल कर देना है। अब उसके बाद आपके फ़ोन के स्क्रीन में असिस्टेंट मेन्यू वाला ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली यहाँ पे आप screenshot पे टैप करके अपने फ़ोन में screenshot कैप्चर कर सकते हो। यहाँ पे आप अपने असिस्टेंट मेन्यू में कौन सा आइटम को ऐड करके रखना चाहते हो, सिंपली अगर आप इस ऑप्शन पे टैप करोगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं ऐड करने के लिए। जैसे कि आप अपने असिस्टेंट मेन्यू में ब्राइटनेस वाले ऑप्शन को ऐड करके रख सकते हो, या फिर आप असिस्टेंट मेन्यू से कोई आइटम्स को रिमूव करना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पर आपको माइनस वाला ऑप्शन पर टैप करना है। तो इस तरीके से आप असिस्टेंट मेन्यू में कोई भी आइटम्स को ऐड कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो और आप आइटम्स के पोजीशन को भी चेंज कर सकते हो। चेंज करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर होल्ड करना है टैप करके। उसके बाद आपको जहाँ भी एडजस्ट करना है सिंपली आपको ड्रैग करना है और यहाँ आपको रिलीज कर देना है। तो जिस भी पोजीशन नंबर में आपको रखना है आइटम्स को तो यहाँ से आप ड्रैग करके एडजस्ट कर सकते हो। उसके बाद इस तरीके से आप असिस्टेंट मेन्यू को ओपन करके screenshot ले सकते हो।
तो ये कुछ तरीके थे सैमसंग के डिवाइसेस में screenshot लेने का। आपको इनमें से कौन सा मेथड अच्छा लगा screenshot लेने का, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। और अगर आपको वीडियो में कोई स्टेप समझ में नहीं आया तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। इस वीडियो के अलावा अगर आपके पास कोई भी क्वेरीज, कोई डाउट है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और वीडियो में अगर आपको कोई स्टेप समझ में नहीं आया तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। इस वीडियो के अलावा अगर आपके पास कोई भी क्वेरीज, कोई डाउट है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और ये वीडियो आपके लिए यूजफुल इन्फॉर्मेटिव रहा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिए।